हाई गाईज वेलकम बेक तो माई यूट्यूब चैनल हैक शिवाय आजकिस वीडियो में हम ट्राइएक में की बिलू मशिन को सौल करने वाले हैं चलते हैं अपने वीडियो की तरफ मैं इस मशिन को स्टार्ट कर दिया है और अपने काली लिनक्स मशिन में ओपन वीडियो के हैज से इस मशिन को कनेक्ट कर लूँगा तो सबसे पहले हम टर्मिनल ओपन करते हैं रूट पर्मिशन दे देते हैं यह उसके बाद हम इस मशिन को ओपन वीडियो के हैज से कनेक्ट कर लेते हैं तो जैसे क्या आप देख सकते हैं इनिशिलाजेशन स्षीक् यानि जो हमने connect की है वो IP address हमें मिल चुका है हमारी VPN का तो यह machine हमारी connect हो चुकी है तो हम एक new terminal open कर लेते हैं इसको root permission दे देते हैं रहें चलते हैं अपनी machine की तरफ तो हमारा जो सबसे first task है वो है recon यानि कि हमें इस machine की reconnaissance करनी है यानि इस machine के बारे में जितनी जाद information iphone sv and machine का ip 10.10.232 and 137 and enter तो basically जो nmap का switch है hyphen sb इसकी help से हम जो भी हमारी इस machine पर ports open है और उन पर जो services run हो रही है यह उनके version को पत लगा देगा इस port पे इस service का यह version रन हो रहा है and another port पे इस service का यह version रन हो रहा है तो hyphen svc switch का यह काम होता है तो इसको scan होने देते हैं इसे scan होने में लगबग 1-2 minute का time जाएगा तो आप तब तक वेट करें तो guys हमारी machine को scan कर लिया है nmap ने and हमारे सामने यह result शो हुआ है इस पे port number 135, 139, 445 तो इस तरह से यह port open है and उन पे जो जो services चल रही है हमें उसका result मिल चुका है और जिस service का जो भी version है अब मैं अपने वो result प्रोवाइड कर दिया है तो चलते हैं अपने questions की तरफ तो हमारा first question है how many ports are open with the port number under 1000 यानि इस machine पे 1000 से नीचे कितने ports open है तो 135, 139 and 445 तो इस machine पर 1000 से नीचे 3 ports open है तो हमारा first answer हुआ 3 then हमारा next question है what is the this machine vulnerable to यानि कि यह machine किस चीज से vulnerable है तो जैसे कि इस machine का नाम है blue and eternal blue एक virus है आप चाहें तो इसके बारे में Google पर और भी पढ़ सकते हैं eternal blue स्रिफ आपको सर्च करना है और आपको इसकी information मिल जाएगी eternal blue is a computer exploit developed by the US national security agency eternal blue एक US की national security agency दोवारा developed किया हुआ exploit था it was leaked by the shadow brokers hacker group और April 14 2017 इसको shadow broker hacker group ने 14 April 2017 को leak कर दिया था तो इसका जो answer है जो इसका वो है हमारा एक किस चीज से vulnerable तो उसका नाम है MS 17-010 यह इसकी vulnerability है Microsoft 17-010 तो हमारा यह भी answer हो गया then हमारा next task है gain axis यानि कि हमें MetaSport की help से इस machine में initial axis लेना है तो सबसे पहले हमें काम करते हैं हम एक new tab open कर लेते हैं इसको root permission दे देते हैं password mistake यहां पर हम अपना MSF console start कर लेते हैं MSF console start होने में थोड़ा time जा सकता है जब तक start नहीं होता आपको wait करना है हमारा यहां पर metasport को framework के वह start हो चुका है then हम यहां पर simple is exploit को search करना है सिंपल आपको type करना है search MS17-010 and हमारे सामने जो है पांच exploits यहां पर जो भी है open हो जाएंगे तो आपको जो सबसे first वाला है exploit windows slash smb जो है यह वाला use करना जिसकी rank है average and check yes यानि check जो yes है इसका मतलब है यह exploit काम करेगा and description में जो है MS17-010 eternal blue SMB remote windows kernel pool corruption यानि कि यह एक SMB का SMB vulnerability के exploit है जो कि US की national agency द्वारा develop किया गया था लेकिन इसको बाद में leak कर दिया गया था shadow broker hackers group द्वारा तो चलते हैं सबसे पहले हमें type करना है use 01 यानि इस exploit को use करने के लिए आपको simply command देनी है use and उसके बाद इसका ID number इसका ID number इसका ID number है वह है 0 then उसके बाद आपको enterprise करना है और हमारा यह exploit select हो जाएगा then उसके बाद आपको इस exploit से related payloads select करना है चाहे तो आप यहां पर command दे सकते है show payloads and आपके सामने इस exploit से related जितने भी payloads होंगे जिने आप use कर सकते है वह आपके सामने display हो जाएंगे या आप simply आप अपनी machine की description में जाएंगे तो यहां पर आपको जो भी आपको payload यूज करना है उसका नयाम आपको पहले सी दिया हुआ है तो simply आपको यह टाइप करना है set payload windows इसका देन उसके बाद आर्किटेक्चर shell reverse discord TCP तो आपको यह वाला payload यूज करना है then enter उसके बाद आपको टाइप करना है show options आपको जो भी options required है वो set करने है तो सबसे पहले आपको set करना है our host our host means आपको जो भी आपकी आपकी विक्टिम मशीन है उसकी IP address आपको यहां पर set करने है तो हमारी IP address है 10.10.232.137 तो हमारी R host set हो गया then उसके बाद आपको set हमारा R port 445 जैसे कि SMB की vulnerability थी और SMB का default port इसने 2445 ले लिया है then उसके बाद आपको type करना है अपना L host set L host आपको L host set करते हुए एक बात का दिहान रखना है आपको अपने open VPN का IP address set करना है जैसे मेरे open VPN का IP address 10.17.30.33 तो आपको अपने L host में open VPN का IP type करने क्योंकि आपको जो मीट जो आपको reverse shell मिलेगा वह आपको open VPN के connection पर मिलेगा तो simply आपको अपने L host में type कर देना है open VPN का IP then enter तो हमारा सब्सक्राइब हो चुकिए हम एक बार फिर से show option करके देख लेते हैं तो हमारा भी R host and L host दोनों चीजे set हो चुके हैं then simple आपको run type करना है या फिर आपको exploit type करना है and उसके बाद enterprise करना है तो यह exploit run होने लग जायागा then इसने हमें यहां देखा दिया है host is likely vulnerable to MS 17 हैने कि हमने अपनी विक्टिम की IP address दी है यह हमारा host इस vulnerability से vulnerable है यह exploit run होने में थोड़ा time लेगा जब तक आपको reverse shell नहीं मिल जाता है आपको wait करना है तो guys हमें यहां पर windows का shell मिल चुका है तो हमने इस machine का initial access ले लिया है तो चलते हैं अपने questions की तरफ तो हमारा जो first question है वो है find the exploitation code we will run against this machine what is the full path of the code यानि कि जो हमने exploit यूज किया है इस machine का initial actions लेने के लिए आपको simply यहां पर type करना है जो जो भी हमने mat exploit में पहले exploit search किया था and then उसको use किया था exploit windows smb ms17 underscore 010 underscore eternal below तो आपको यहां पर यह type कर देना है तो हमारा next है show options and set the one required value यानि कि जो भी exploit में हमें एक value set करनी थी वो हम यहां पर लिखनी है हमने rhost set किया था अपनी victim की machine की IP है वहाँ पर set की थी तो आपको simply आपर rhost लिख देना है तो हमारा यह task भी complete हो गया then हमारा next task है escalate यानि कि आपको अपने privilege को escalate करना है तो simply इसमें कुछ नहीं करना आपको जो हमें terminal पर अभी windows की shell मिला है आपको इसी shell को metasport का मीटर पीटर shell होता है उसमें upgrade करना है तो इसमें upgrade करने के लिए simply अगर आप इसको पढ़ोगे तो इसमें लिखेगा मिलेगा आपको कि आपको online search करना है कि आप windows के shell को metasport में किस तरह से upgrade कर सकते हैं तो इसके लिए आपको इक module की use करना पड़ेगा तो सबसे पहले उस module का use करने के लिए आपको जो भी आपका ये windows का session है इसको background करना पड़ेगा बैग्राउंड करने के बाद या आप किसी भी exploit या किसी भी module का use कर सकते हैं तो simply इस session को background करने के लिए आपको press करना है ctrl z then उसके बाद ds करके इसको background कर देना है तो हमारा जो session background हो गया हमारा id no.1 then उसके बाद हमारा type किया है shell उसके बाद हमारी information shell banner microsoft windows यानि कि हमारा जो session है वो एक id no.1 अभी active है जो हमने background किया है उसकी id है one then उसके बाद आभी हमें इस window shell को meter-pilator shell में upgrade करना है तो सबसे पहले हम यहाँ पे search करेंगे search post multi manage shell to meter reader तो basically हमारा एक post module है जिसके help से हम windows shell को meter-pilator shell में upgrade करेंगे तो उसके बाद आपको इससे use करने के लिए use लिकना है तो इसके बाद आपको id type किनी use zero तो हमारा यह module select हो चुका है then उसके बाद type करना है show options and उसमें आपको तीन option set करने है तो हमारा जो एक option है handler and हमारा जो एल port यह by default set है and हमें सिर्फ एक जो हमें value set करनी है वो है session की value यानि कि जो हमने अपना session background किया था आपको उसका id number यहाँ पर set करना है and उसका id number 1 जो कि हमने पहले से देखा हुआ है यह देखिए id number 1 जो simply आपको यहाँ पर type करना है set session and आपको यहाँ पर अपने active session की id देनी है set session 1 and enter तो हमारा session select हो चुका है principally आपको run type कर देना है and enter तो हमारा session को यह upgrade कर रहा है तो इसमें कुछ time लग सकता है तो तब तक आपको wait करना है जब तक यह आपकी windows shell को meter peter shell में upgrade नहीं कर देता तो आप देख सकते हैं हमारा जो post module है वह execution complete हो चुका है then यह उसके बाद sending stages meter peter session to open यानि जो हमने अपना session को background किया था उसकी session id थी 1 and जो इसने अब new session open कर रहा है उसकी session id है 2 आप यहाँ पर देख सकते हैं meter peter session 2 open यानि कि इसने meter peter shell है उसको open कर दिया है उस session को open कर दिया है और सेशन की आईडी है इसको कम्प्लीट जब तक की कम्प्लीट नहीं होता तब तक आपको वेट करना है तो गाई अगर इससे ज्यादा टाइम हो जाए ऐसे स्टॉपिंग एक्स्पोट मल्टी हैंडल आपको यही मैसिज शो होता रहे तो सिंपली आपको कंट्रोल सी प्रेस करना है और उसके बाद आपको टाइप करना है सेशन्स तो आप देख सकते हैं अभी हमारे पास दो सेशन्स अवेलेवाल है फर्स शेशन हैं जो हमने इनिशेल एक्से लिया था विंडोज मशीन का वह विंडोज मशीन का हमारा फिर्ट इभी है इसकी एड्ड और आइड नंबर टू है यह हमारी meter filter shell जो कि हमने post module के help से upgrade किया है तो simply आपको जो हमारा second वाला meter filter shell है इसको select करना है तो इसको select करने के लिए आपको simply type करना है sessions-i and उसके बाद आपको 2 डाल देना यानि कि session-i का मतलब session की id and उसके बाद id number जो कि हमारा 2 है तो simply आपको उसके बाद enter कर देना है and आप देख सकते है starting interaction with session number 2 यानि कि हमारा जो meter filter shell है उस window machine की हमें वो मिल चुकी है तो हमने successfully windows machine से windows machine की shell से meter filter की जो हमारी shell है उसमें अविलेड कर लिया है तो चलते हैं अपने questions की तरफ हमारा जो first question है वो है research online how to convert a shell to meter operator what is the name of the post module यानि कि जो हमने shell को meter operator shell में convert upgrade करने के लिए जो भी module उसके है वो आपको यहाँ पर डालना है तो हमने use कह है post slash multi slash manage and shell to meter operator then हमारा next है select this use module path show option what option are required to change यानि कि जो भी यह module है उसमें कौन-कौन से options को हमें set करना तो वो हमें यहाँ पर डालना है तो हमें सिर्फ एक ही value को set करना था वो थी session की तो सिर्फ आपको यहाँ पर session type कर देना है and then उसके बाद यहाँ पर हमें किसी भी answer करने की ज़रुत नहीं है तो यहाँ पर basically एक चीज और दी हुई है उसके बाद दिया हुए verify that we have escalated to anti-authority system run get system to confirm this so simply आपको आप आपने privilege escalate किया है नहीं किया है तो simply आपको यहाँ पर कोई भी command type करके देख सकते हैं जैसे कि get system एक minute operator की command होती है तो आप इसको tab कर सकते हैं already running as a system यानि कि यह पहले से system के उस पर run हो रहा है so simply हमने privilege escalate कर लिया है then उसके बाद list all of the process running by the ps command just because we are system does not mean our process is find a process towards the bottom of the list that is running at anti-authority system and write down the process id migrate to this process simply यहाँ पर यह बोल रहा है हमें कोई ऐसी process को find करना है जो कि anti-authority system से run हो रही हो and then उसको migrate करना है so basically process को migrate करने का काम क्या होता है so basically process को migrate करने का यही काम होता है कि हम जादा देर तक machine पे बने रहे जखें यानि हम अपनी identity को जादा देर तक hydra सकें अब भी हम basically anti-authority system यानि हमने administrator के level से काम कर रहे है so simply अगर हम अपनी process को migrate कर देंगे किसी और process में तो हम रहेंगे तो anti-authority system लेकिन हमारी जो process है वो दूसरी रहेगा process का ID number वो भी दूसर रहेगा तो हम इस तरह से अपनी identity को system पे जादा देर तक छुपाई रख सकते है as a privilege user यानि कि आपकी process जूसरी है लेकिन आप काम कर रहे है as a administrator तो basically process को migrate करने का यही काम होता है कि आप अपनी identity को जादा देर तक machine पे छुपाई रख सके तो simply आप चाहे तो इसको कर सकते हैं इसको करने के लिए simply आपको टैप करना है PS and PS के help जो भी current process है वो आपके शामने शो हो जाएंगी तो basically जो windows पे common process है svchost.exe तो यह एक ऐसी common process है जो windows पे run होती है simply आप इस process को migrate कर सकते हैं तो इसको migrate करने के लिए simply आपको type करना है migrate and आपको अपनी process की ID type कर देनी है फिलाल में इसको migrate नहीं करता है ऐसी छोड़ देता हूं तो आप इसको चाहें तो migrate कर सकते हैं तो हमारा यह task भी complete हो गया then हमारा next task है cracking यानि जो भी हमारे users के password हैं हमके उनको hashes को dump करना है then के बाद उसको crack करना है तो सबसे पहले हमें हमारी meter creator में command है hasdump इस hasdump की help से हमारे machine पे जितने भी users हैं हमें उनका username एंड उनके password के hashes मिल जाएंगे तो अभी हम आप एक बात का धिहान रहें आप hasdump command का use अभी कर सकते हैं जब आप anti-authority system यानि की administrator हो तो आप देख सकते हैं हमारा जो administrator user है हमें उसका hash मिल चुका है then हमारा next user है guest हमें उसका भी hash मिल चुका है then हमारा next user है John हमें उसका भी hash मिल चुका है so simply हमारा जो first question है वो यह ही है कि this will dump all the password on the machine as long as we have the correct privilege do so what is the name of the non-default user यानि कि जो भी इस machine पे non-default user है वो हमारा कौन सा user है so simply आपको यहां पे zone लिख देना है and zone हमारा non-default user है and then उसके बाद हमारा है copy this password hash to a file and research how to crack it what is the correct password यानि हमारा zone का जो भी hash मिला है हमें password का हमें इस file को crack करना है so crack करने के basically यहां पर simple दो तरीके हैं आप चाहें तो online भी इसको crack कर सकते हैं या आप काली Linux के किसी भी टूल से इसको crack कर सकते हैं तो सबसे simple जो तरीका hash को crack करने का है वो आप online कर सकते हैं so simply आपको anti-alum hash को copy करना है जो हमारा anti-alum hash है इतना हमने उसको copy कर लिया है होती है वह हमें crack करके देती है तो simply आपको यहां पर अपने hash को paste कर देना है then उसके बाद आपको crack hashes पर click करना है तो basically यह जो जितनी भी CTFs के hashes होते हैं यह mainly row q.txt list से ही मिलते हैं लेकिन online crack करना यह बहुत ज्यादा simple है तो simply हमने इसको यहां पर paste कर दिया and अब भी हमें हां पर इसका type है वो मिल चुका है anti-alum and जो हमें result मिला है वो हमें इसका plain text password मिल चुका है अब इसमें जो हमने hash को crack करा है इसमें 3 तरह की color होते है first है हमारा green green color का मतलब है हमारा hash है वो पूरी तरह से ठीक है यानि इसने पूरी तरह से हमारे hash को crack कर दिया है and जो second color हो है yellow यानि कि यह इसका मिलता जूलता match है ना तो वो 100% match होगा और नहीं वो ऐसा होगा कि बिल्कुई match ना करें तो वो partial match होता है and जो हमारा red color होता होता है north found यानि अगर वो आपको red color show होता है ग्रीन की जाता तो वो आपके hash को crack नहीं कर पाता तो simply अब हमें आप एक green color show हो रहा है तो उसने हमारे hash को crack कर दिया है और हमें plain text में password मिल चुका है तो simply आप यहाँ इसको copy करें and आपको यहाँ पे इसको paste कर देना है इस तरह से हमें zone user का password मिल चुका है and चाहे तो आप इसको hashcat की help से भी crack कर सकते है तो hashcat की help से crack करने के लिए simply आपको ज़्यादा कुछ नहीं करना हम एक new tab open कर लेते हैं उसके बाद इसको route permission देते हैं तो simply हमें एक file जो हमने ntlm hash है हमें उसको एक file में सबसे पहले paste करना होगा कर दिया मान लीजिए hasis.txt file में then उसके बाद आपको अपने hashcat tool का use case file को crack करना है तो simply आपको command लिखना है hascat-m100 and आपके अपने file का नाम hasis.txt and उसके बाद अब basically सबसे पहले समझते हैं hyphen m यानि कि हमारा जो mode है 100 यानि कि जो ntlm का हमारा mode hascat में support करता है कि मा कौन से has के version के लिए जो भी मारा ntlm है ntlm version 2 है version 1 है उसके लिए कौन सा attack mode use करना है तो आप simply महा से इसको check कर सकते हैं तो हमें ntlm version के लिए जो है basically simple 1000 attack mode को select करना है उसके बाद आपको अपनी जिसमें भी आपने file में अपने hash password को paste किया वह आपको अपने file का नाम देना है देन उसके बाद जहां पर भी आपकी word list है उसका path देना है तो user share word lists word lists row q dot txt देन उसके बाद आपको enterprise करना है तो आप देख सकते हैं मैंने hash पहले से crack किया हुआ है तो इसने मुझको इनफॉर्म कर दिया है all hash is found as a port file and or empty entries use hyphen hyphen show to display them तो simply मैंने ये पहले से crack किया हुआ है तो मुझको कुछ नहीं करना simply मैं इस command को लिखूंगा और उसके बाद hyphen hyphen show करूंगा तो मुझे इसका जो hash का plain text password पहले से ही मिल जायागा आप देख सकते हैं alqfna22 जो हमारा hash है मुझे इसका password पहले से ही मिल चुका है अगर आप इसको first time crack करेंगे इसमें 2-3 minute या 4 minute का भी time लग सकता है तो आपको वह आपके system के performance के ओपर depend करा गया कि आपका brute force किती देर में होगा तो आपको जब तक crack नहीं हो जाता आपको wait करना है simply आप इस तरह से hashcat की health से भी password का crack कर सकते हैं जिससे भी आप करना चाहें तो इस तरह से आप चाहतो ओं-लाइन भी crack कर सकते हैं या हैसcat या ज़ो अदर एपर tool की health से भी crack कर सकते हैं पर depend करता है, हमारा जो last task है, वो है find flags, अभी हमने इसको reconnaissance भी कर लिया, हमने इसका initial access भी ले लिया and इसको privilege भी create कर लिया and हमारे जो password थे उसको हमने crack भी लिया, हमारा जो last task है, है find flags, बेसिकलि , यहां पर flag.txt अब इस command से क्या होगा यानि हमने जो search command type करी है इसके बाद जो switch दिया है hyphen f यानि की file का name हमारा file का name है flag.txt अब हमारे इस window machine में जितनी भी flag.txt नाम से files या documents अवेलेवल होंगे वो हमें यहाँ पर display हो जाएंगे तो इस command से आप असानी से ढून सकते हैं कि हमारे जितनी भी flag से किस location पर अवेलेवल है तो आप देख सकते हैं no files matching your search were found तो यहाँ पर कोई भी result इसने show नहीं किया है तो guys हम command type करते हैं फिर से search-f flag.txt अभी हर location पर हमारे flag.txt फाइल को search करेगा तो इसने हमें तीन फाइल की location दे दिये हैं हमारे जहां पर है flag.txt यह हमारा c location पर है दिन हमारा जो flag.txt हमारा c के अंदर windows system 31 config इसके अंदर है जो हमारा flag 3 है वो हमारा zone user के अंदर document है तो आप इस सरा से flag.txt को search कर सकते हैं तो अब इनको simply आपको cat करना है cat c flag one dot txt and cat c उसके बाद आपको flag one dot txt तो आप दे सकते हैं हमारा जो first flag वो है access the machine तो उसके बाद हमारा second flag को हम cat करते हैं windows यह हमारा system 32 config and उसके बाद flag two dot txt तो हमार जो second flag है तो guys लगते हैं कुछ cat c अब windows आपको double backslash का यूज करना है जो भी आप windows का system use करें system 32 double slash config then उसके बाद double slash and flag two dot txt तो हमारा जो second flag है sam database elevated access तो आपको पता होगा हमारे जितने भी windows के password का hashes होते हैं वो windows system में sam के अंदर store होते हैं जो के बाद हमारा last है जो की हमारा save है c cat c के अंदर हमारा जो users है उसके अंदर हमारा जो zone नाम का user है जो उसके अंदर documents है और उसके अंदर हमारा flag three है तो guys हमें flag three भी मिल चुका है आप search command का use ना करना चाहें तो आप simply यहां पर इसको पढ़ सकते हैं जो हमारा first flag उसकी location यहां पर इन्होंने hint करी हुई है आप चाहे तो देख सकते हैं within windows यानि कि जहां पर भी हमारे windows के password store होते हैं आप उस location पर search कर सकते हैं इसनों एक और hint दिया है windows really doesn't doesn't lie the location of this flag and can occasionally delete it it may be necessary in some cases to terminate the machine and return the export to find the flag यानि कि जो windows है वो occasionally इस file को delete कर दिया है तो आप simply चाहें तो इन hint को भी पढ़के flag को देख सकते हैं इस last is this flag can be found in an excellent location to loot administrator usually have pretty interesting thing saved यानि कि आप इस hint पर किलिक करेंगे तो आप देख सकते हैं you will need to have elevated privilege to access the flag यानि इस flag को पाने के लिए आपको अपनी privilege को accelerate करना पड़ेगा आप चाहे तो सर्च करके भी flag को देख सकते हैं या आप इन hint को भी पढ़के आप manually खुदी find कर सकते हैं यह आपको depend करता है जैसे चाहें इन flags को find कर सकते हैं इन उसके बाद हमारे यह task भी complete हो गया तो यह machine हमारी solve हो चुकी है तो guys I hope आपको यह machine किस तरह से solve करनी आपको समझ में आया होगा तो मिलते हैं अपनी next video में thank you